सुन मसकार दोस्तों टेक्निकल बोश में आपका फिर्च बहुत बहुत सुरागत है और दोस्तों यदि आपके भी मुबाइल का इंटरनेट सलो चल रहा है आपके मुबाइल में जो भी आप वीडियो देख रहे है वो बहुत जादा घूम रही है नहीं चल रही है तो आज आ यह प्रोलम आपकी 101% किलियर होने वाली है और आज के बाद आपके मुबाइल का इंटरनेट पर उपर रूप से चलनने वाला है जिहां दोस्तों जैसे कि मैंने आपको कहा वीडियो में आपके मुबाइल में नेटवर्क हो या ना हो इसका थोड़ा सा मतलब समझे इसकी मोँ सकता है वोड़ापोन एटर आइडिया जीओ कुछ भी हो ओके लेकिन दिक्कत क्या रही है कि आपके दोस्त के मुबाइल में इंटरनेट अच्छी श्पीड में चल रहा है लेकिन जो आप बैठे हो वहां पर आपके मुबाइल में इंटरनेट नहीं चल रहा है की वके तो इस प्रोल्म का है solution बताने वाला हूँ आपके वालम नेट वर्क हो या ना हो लेकिन इसका जो है solution क्या होगा यह आप अपने ऐशें दोस्त के पास बैठे उ जिसके मौल में जो है अच्छा नेट चल रहा है और आपके मौल में नेट नहीं चल रहा है तो फिर आपके उवाले में network हो या नहीं पताने वाला है तो इस वेडियो को थ्यान से देखना ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं दोस्तो आज से पहले किसी ने भी नहीं बताई होगी यूटूब पर दोस्तों यकीन वानना आज से पहले भी मैंने इस तरह की एक वीडियो बनाएं से जिसमें मैंने आपको बताया था कि अब दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको तीन सेटिंग बताऊँगा आपके मुवाइल की आपका मुवाइल कोई सा भी हो कोई सा भी मुवाइल हो कोई सा भी सीम हो केवल तीन सेटिंग करने आपको अपने मुवाइल की और उसके बाद देखना आपके मुवाइल में इंटर प्रोपर रूप से होगी तभी जाके आपके मुवाइल में इंटरनेट सही से चलेगा तो चलिए जानते हैं पहले setting कौन सी है उसके बाद जानेंगे दूसरी setting फिर जानेंगे तीसरी setting तो पहले जानते हैं पहले सेटिंग के बारे में सबसे पहले दोस्ता आपको क्या करना है अपने मुवाइल का एक नया डालना है जो कि अभी मार्केट में नया अया है ओके मैंने पहुचा था सर्च किया नैट पर तब जा के मुझे ये एप्यान मिला यह आपको डिफाल्ट में रखना है जो मैं मैं आपको बताने वाला हूँ और इसके बाद आपको दो सेटिंग और केवल करनी है अपने मुवाइल के अंदर अब चलिए आपको अपने मुवाइल में एप्यान सेट करने के लिए क्या करना है अपने मुवाइल की सेटिंग में जाना है सबसे पहले ओके सेटिंग में जाने के बाद यहां पर सेटिंग मिलती है connection setting, connection setting में आपको चले जाना है, connection setting में जाने के बाद यहाँ पर एक setting मिलती है, mobile network, mobile network वाले setting में जाना है, और यहाँ पर जाना है, access point name, मतलब की APN, इस वाले option पर चले जाना है, अब यहाँ पर आपका mobile कोई सा भी हो, वो चाहे जियो का हो, idea का हो, इरिट लगा हो, यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले मिलेगा, name, name में आपको क्या डाना है, दिहान से देखना, यहाँ पर आपको डाना है, 4G, video, okay, यहाँ पर आपने डाल देना है, 4G, video, आपके पास कोई सा भी SIM हो, इसको कर देना है, okay, इसके बाद पूछेगा आपसे APN, okay, तो APN में कहाँ डाना है, आपको अब ध्यान से देखना, जैसे मेरे पास है जियो का SIM, तो मैं तो यहाँ पर डाल लूँगा, जियो, नेट, okay, यदि आपके पास जियो का SIM है, तो यहाँ पर जियो नेट, आइडिया का SIM है, तो idea.gprs.com, Airtle का SIM है, तो airtle.gprs.com, ध्यान से देख लेना, मैंने क्या का है, वो यहाँ पर आपको enter करना है, इसके बाद okay करना है, इसके बाद proxy पुछेगा, port पुछेगा, username पुछेगा, इसमें कुछने डानना है, यहाँ पर एक option मिलेगा, server के नाम से, okay, server, तो server में जाना है आपक server में क्या डानना है, ध्यान से देखना, क्योंकि दोस्तों अभी आप सभी लोग घर पे बैठे हो, तो video जाता देख रहे हूँ, यह trick जो मैंने बनाई है, यह video के लिए है, ना कि downloading के लिए है, ध्यान एक चीज को, okay, तो यह तिया आप video online देखते है, उसके लिए होगा, यह यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा एक चीज, अब थोड़ा ज्यान से पहले देखना, okay, server में क्या डानना है, आपको यहाँ पर www.youtube.com, यहाँ पर आपको डानना है www.youtube.com, लेकिन यहाँ पर एक चीज का ध्यान देखना है, यह जरूरी नहीं कि यहाँ पर आप youtube.com डाल यह उनलाइन, उसके full speed आपको मिनने वाली है, okay, तो यहाँ पर आपको यह डाल लेना है, इसके बाद आपको क्या करना है, नीचे जाना है, और यहाँ पर एक छोटे से setting कर लेनी है, बस आपको और इसके बाद कुछ भी नहीं करना, okay, यहाँ पर आपको मिलेगा APN protocol, APN protocol मे सबसे नीचे लिखा दिखाई देगा, IPV4, IPV6, सबसे नीचे वाला, 30 नमबरगा, इसके टिक करेंगे, okay, इसके बाद मिलेगा APN roaming protocol, इसके टिक करेंगे, फिर सबसे नीचे वाला, IPV, IPV6, okay, तो यह क्या आपको करना है, और इसके बाद कुछ में नहीं करना है, इसके आपके मॉइल में activate समझ लिजिए, हो चुकी है, okay, अब इसको activate करने के बाद, आपके मॉइल में जो network की जो speed है, okay, video देखते टाइप, वो आपको full mini start हो जाएगी, लेकिन यहीं से ही काम ने चलेगा, okay, अब आपको क्या करना है, जिससे आपका मॉइल भी proper रूप से work करें, इस setting पर, आपको दो setting ऊर करनी है, बहुत ही आसान है, वो setting करना, और वो मैं कहता हूँ, आपको हमेशा करके रखने चाहिए, उनके बहुत ज़्यादा फाइदे है, अब आपको क्या करना है, अपने मॉइल के setting में जाना है, okay, setting में जाने के बाद, यहाँ पर आपको क्या कर करना है, अपने मॉइल का software अपडेट करना है, इसमें आपका आदा घंटा या फिर 15 मिनट या फिर 10 मिनट लग सकती है, लेकिन इसको करना ही करना है, जैसे मेरा मॉइल दिखा रहा है, your software is up to date, तो मुझे करने की जुरूरत नहीं है, लेकिन यहाँ पर आ सकता है, install करने के तो आपको यहाँ से install करना है, software आपको अपने नहीं मॉइल का, और तब जाकर यह आपके मॉइल का internet फर्ट चलेगा, और इसके बाद एक चीज और करने है, आपको वो क्या करना है, तहां से देखना है, जैसे कि आप सभी लोग जब अपने मॉइल के setting में जाते हो, इस तरी system के नाम से हो सकता है, device maintenance के नाम से हो सकता है, या फिर device clear cash के नाम से setting हो सकती है, तो यहाँ पर आपको जाना है, cool मिला के device care वाले option में, और यहाँ पर जो है, आपको दिखान लखना है, जितने भी यहाँ पर आपको टास्क मिलेंगे, वो सभी clear करने है, यहाँ पर आपको 99% सेंट लेके आना है ओके अपने मुवाइल को उप्टिमाइज यहां से करना है तो इस चीज़ का ध्यान लगना जैसे भी जैसे यह आप यह तीन सेटिंग कर लेंगे अपने मुवाइल में इसके बाद आप खुद ही वीडियो में आएंगे दुबारा से कमेंट करेंगे कि वा यही तो यही था इस वीडियो में आपको अच्छे लेके होगी सो नमस्कार दोस्ता आपका दिन सुबो